जैसे कि कल हमने पढ़ा था कि लोकसभा में ये 550 का आंकड़ा कैसे आता है, जबकि एक्चुअली नंबर इसका करंट टाइम पे 545 ही है और दो सदस्यों को निकाल दिया जाए तो 543 जो है सदस्य जो है अलग-अलग राज्यों से और केंद्र शासित प्रदेशों से निर्वाचित होकर के आते हैं। तो ये सात सदस्यों का आंकड़ा जो मैक्सिमम हो सकते हैं पाँच सौ बावन का, तो और 545 में निर्वाचन पद्धति लागू होती है, तो इसी वजह से जो सात सदस्य हैं, यह सात सदस्य पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर का क्षेत्र है। इसी वजह से अब वो हिस्सा पाकिस्तान में चला गया और यही एकमात्र वजह है कि हम करंट टाइम पे लोकसभा में 545 यानी दो सदस्य निकाल दिए जाएं तो 543 सदस्य ही राज्यों से निर्वाचित होकर के आते हैं। अलग-अलग राज्यों में लोकसभा की सीटें निर्धारित की गई हैं कि ये कितनी होंगी तथा राज्यसभा की सीटें भी निर्धारित की गई हैं कि कितने होंगे। जैसे हम एग्जाम्पल के तौर पर ले लें तो मध्य प्रदेश में लोकसभा की सीटें 29 तथा राज्यसभा की 11 सीटें निर्धारित की गई हैं। लोकसभा के मेंबरों की नियुक्ति का चुनाव जो है प्रत्यक्ष रूप से जनता करती है, लेकिन यदि हम बात करें राज्यसभा की तो राज्यसभा के मेंबर का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से जनता नहीं करती। इनका चुनाव संबंधित राज्य के विधानसभा में निर्वाचित सदस्य इनका चुनाव करते हैं और इनका चुनाव एकल संक्रमणीय अनुपातिक गुप्त मतदान प्रणाली द्वारा होता है। किनका? राज्यसभा के मेंबरों का चुनाव। लेकिन लोकसभा के मेंबरों का चुनाव, लोकसभा के मेंबरों का चुनाव में डायरेक्ट जनता जो है डायरेक्ट संसद को मत देते हैं। लोकसभा में किसकी सरकार बैठेगी इसका निर्धारण तब हम डिसाइड कर पाते हैं जब 545 सदस्यों में से ये 545 सदस्य अलग-अलग राज्यों से, सॉरी 543 सदस्य जो हैं ये हर एक राज्य में इनकी निश्चित संख्या है। यदि सब टोटल जोड़ा जाए तो ये 543 होती हैं। अब यदि बात करें जिस भी पार्टी के पास दो सौ तिहत्तर यानी कि 273 सीटें जो भी पार्टी हासिल कर लेता है उसी की सरकार केंद्र पर बैठती है। यानी कि जिनकी सांसद सबसे ज़्यादा हैं वह पार्टी जिसके संसद लोकसभा में सबसे ज़्यादा, जब लोकसभा चुनाव हो रहा होता है तब अलग-अलग पार्टी जो है अपनी उम्मीदवार या प्रत्याशी अलग-अलग राज्यों में खड़े करते हैं। उन प्रत्याशी यदि उस क्षेत्र से जीत हासिल कर लेते हैं तो वह लोकसभा के सीटों में काउंटिंग हो जाते हैं। यानी कि सपोज आप मान लीजिए कि लोकसभा के चुनाव यानी प्रधानमंत्री उम्मीदवार के लिए तीन पार्टियों ने फॉर्म अप्लाई किए। ये पार्टियां थी बीजेपी, कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस।
ये तीन पार्टियाँ, सपोज मान लीजिए प्रधानमंत्री चुनाव के लिए ये तीन पार्टियाँ सामने आई। ये अभी ये तीनों पार्टियाँ जो हैं हर एक राज्य में, भारत के हर एक राज्य में जितने भी लोकसभा सीटें होती हैं वहाँ ये अलग-अलग प्रत्याशी के बतौर सूची फॉर्म भरेंगे और खड़े होंगे प्रधानमंत्री सांसद पद हेतु। जैसे उसमें से हर एक वोट 545, 543 में से ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एक पर्टिकुलर पार्टी को 543 में से 543 वोटिंग या सीट मिल जाए या 545 43 सदस्य कोई पर्टिकुलर पार्टी से ही निर्वाचित होकर के लोकसभा में आ जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। इस ये 543 का सीट जो है हर एक, हर एक पार्टी में एक, एक तरीके से डिवाइड हो जाता है। जैसे आप समझ लीजिए मध्य प्रदेश में लोकसभा की सीटें 29 है, उसमें से आप मान लीजिए कि 20 सीटें जो हैं बीजेपी को मिली और 29 सीटें पूरे के पूरे कांग्रेस को चली गई। तो यहाँ एक भी सदस्य ऐसा नहीं रहा जो तृणमूल कांग्रेस, एक भी सीट ऐसा खाली नहीं रहा जो तृणमूल कांग्रेस को जाती। लोकसभा में जैसे ही ये निर्धारण किया जाता है, जब चुनाव नतीजे आते हैं चुनाव आयोग के द्वारा, तब वह यही बताते हैं कि कौन सी पार्टी ने 543 में से कितने सीटें हासिल किए, और जो भी पार्टी 273 यानी कि 273 के आंकड़ा को पार कर जाता है उसी की सरकार केंद्र पर बैठती है। जैसे मोदी की मोदी गवर्नमेंट, मोदी गवर्नमेंट ने 573 के आंकड़े को इन्होंने पार कर लिया था, इसी वजह से ये अभी केंद्र पर प्रधानमंत्री के बतौर वहाँ बैठे हैं, ये राज्य शासन चला, केंद्र शासन चला रहे हैं। और आपको ये भी बता दिया गया है कि राज्यसभा में मतदान कैसे होते हैं, और राज्यसभा के जितने भी मेंबर हैं वो पाँच सौ, सॉरी, राज्यसभा में 245 मेंबर हैं, उसमें से 12 सदस्य जो है क्या हो जाते हैं, मनोनीत किए जाते हैं राष्ट्रपति के द्वारा मंत्रिपरिषद के सलाह पर। लोकसभा में जब कभी भी कोई मंत्री अच्छा काम करता है तो उसके लिए संपूर्ण पार्टी उत्तरदायी होती है, लेकिन लोकसभा में यदि जिसकी सरकार चल रही है और प्रधानमंत्री यदि अपना त्यागपत्र दे दे तो पूरी लोकसभा के सारे मेंबरों का जो कि उस पार्टी से बिलोंग करते हैं सारे का त्यागपत्र मान लिया जाता है और सरकार बर्खास्त हो जाती है, लोकसभा भंग कर दी जाती है। राज्यसभा में जैसे ही सीट कम पड़ते हैं, जिस राज्य के सीट नहीं लिए गए हैं उस राज्य के लिए मतदान करा दिए जाते हैं। समझते हैं और अन्य तथ्यों को, तब तक आप सब अपना ख्याल रखें। Thank you.